राधे राधे जैसे किष्णा, स्वागत है आप सभी का राधे कृष्ण भग्ती में आज इस वीडियो में हम योगीनी एकाथसी ब्रत की पूझा भीती देखेंगे आज साहड मास के कृष्ण भग्ष की एकाथसी को योगीनी एकाथसी के नाम से जाना जाता है इसे काजसी पे भगवान विष्णुजी के चतूर भुजरूप की पूजा की जाती है इसे काजसी का ब्रत करने से हमें 88,000 ब्रामडों को भोजन कराने जितना पल राप्त होता है तो चलिए अब हम पूजा बिदी देखते हैं तो देखें सुबसना नादी के बाद हम पूजा के लिए चौकी लगा लेंगे चौकी पे हम पीले रंका वस्तर भी चाह लेंगे आप चाहें तो अपने मंदीर में भी ये पूजा कर सकते हैं अब देखें हम थोड़े से तीलो का आसन देकर भगवान विष्णु जी की फोटो को विराजमान कर लेंगे अगर आपके पास भगवान विष्णु जी की मूर्ती है तो आप उनको पंचामरी तिसनान करा के पूजा करें अब देखें हमने यहापे गनेश जी को विराजमान किया है अगर आप अपने मंदीर में पूजा करें तो फिर आपको अलग से गनेश जी की स्थाफना नहीं करनी है और देखें अगर आप लड़ू को पाल जी की सेवा करते हैं तो उनको भी पूजा में जरूर से विराजमान करें क्योंकि लड्डू को पाल जे भी भगवान विश्णु जी के ही स्वेरूप है तो देखें हमने सभी भगवान को विराजमान कर लिया है अब देखें योगिनी एक आठसी ब्रत की सुरुवात एक जुलाई दिन सोंबार को सुबह 10 बज कर 26 मिनट से हो रही है और समापन दो जुलाई दिन मंगलवार को सुबह 8 बज कर 42 मिनट पे होगी दो जुलाई को दो आठसी युग सुदे काथसी है इसलिए हमें हमेशा सुदे काथसी का ब्रती करना चाहिए अब देखे हम सभी भगवान को भा रूप में जल के छेटे लगा कर स्नान करा लेंगे इसके बाद से हम पूजा में सबसे पहले दीपक जलाएंगे अब हम पूजा सुरू करते हैं अब हम सबसे पहले गनेश जी का पूजन करेंगे तो हम गनेश जी को बस रुपी कलावार पित करेंगे इसके बाद हम चंदन से तिलग करेंगे रोली से तिलग करेंगे और हम फूलर पित करेंगे अब देखें साथ में हम दीपक का भी पूजन करेंगे तो हम दीपक को चंदन रोली से तिलग कर देंगे और पूलर पित कर देंगे दीपक हमारे पूजा का साक्षी होता है तो हम दीपक की भी पूजा करेंगे अब देखें विश्नु भगवान को हम वस्तुरूपी कलावा पित कर देंगे और लड्डू को पाल जी का मैंने पहले ही इसनान सिंगा कर लिया है अब हम चंदन से विश्नु भगवान को तिलाग करेंगे फोटो में जितने भी भगवान जी विराजमान है सभी भगवान को हम चंदन से तिलाग कर देंगे इसके बाद हम लड्डू को पाल जी को भी तिलाग करेंगे अब हम भगवान जी को फूल अर्पित करेंगे तो पीले रंग के फूल भगवान जी को अतिप्रिय है तो आप पीले रंग के भगवान जी को फूल अर्पित करें अब हम सभी भगवान को तील अर्पित कर देंगे एक आजसी पे आप चावलों का परियोग ना करें पूजा में तिलका ही परियोग करें अब हम विश्णु भगवान जी को और लड़ू गोपाल जी को तुलसी अतिप्रिय है तो अब भगवान विश्णु जी को तुलसी जरूर से अतिप्रिय है अब देखिए मैं आपे गौमाता को विराज मान कर रही हूँ क्योंकि हमारे लड़ू गोपाल जी को गौमाता अतिप्रिय है तो हम गौमाता को लड़ू गोपाल जी के पास विराज मान करके उनकी भी पूजा कर लेंगे अब हम सभी भगवान को इत्र लगाएंगे इसके बाद से हम यथा सकती दक्षन आरपीत करेंगे ताकि यदि हमारे पूजा में कोई कमी हुई हो तो वो पूरी हो जाए अब देखिए हम भगवान को भोग लगाएंगे तो गनेश जी को हम अलग से भोग लगा देंगे और विश्नु भगवान जी को हम तुल से युक्त फलका भोग लगा सकते हैं तो हम भोग लगा देंगे भगवान को इसके बाद से हम भगवान जी को जल अरपीत कर देंगे इसके बाद देखिए हम एक लूटा जल्ले लेंगे हाथ में थोड़े से तील या फिर फून लेके हम योगीनी 81 ब्रत की कथा और महत्तम को पढ़ या फिर सुन लेंगे तो देखिए यहां पे बुक में योगीनी एकाजसी ब्रत की कथा लिकी है उसे हम पढ़ लेंगे कथा पढ़ने के बाद यह जो हमने हाथ में तिल लिया है वो हम भगवान के पास अर्पीत कर देंगे तो इस तरह से हम योगीनी एकाजसी ब्रत की तो हम प्रेम पुर्बक सभी भगवान की आर्ती कर लेंगे। आर्ती के बाद से हम हाँ चोड़कर पुजा में हुई भुल्चुक के लिए भगवान से छमायाचना करेंगे और अपनी मनुकामना पुर्ती के लिए प्रातना करेंगे। तो इस तरह से हम बहुत ही सरलविदी स योगिनी एकाथसी ब्रत की पूजा करेंगे। पूजा के बाद ये जो जलका लोटा है इससे हम सुरेदेव को अर्ग दे देंगे। और भोगवान साथ हम सभी में बात देंगे। इस तरह से हम बहुत ही सरलविदी से योगिनी एकाथसी ब्रत की पूजा करेंगे। देख वरन करनें Mari과경 कि दीन Two Ti Teti 7 बच के 10 मिनट के बाद समाफ्थ हो जैगी तो इस बीज अपने का पारण जरूर से करलें कि one bak started समाफ्थ होने से पहले हमें अपने Rs.18is构 अपने का पारण jasa होता है तो इस तरह से आप पूजा जरूर से करें अगर वीडियो आपके लिए यूस्पुल हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें सेयर करें कॉमेंट करें और हमारे चैनल राधे कृष्ण भक्ति को सस्क्राइब करें थैंक यू राधे राधे जैसे किष्णा